तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एसबीआई बैंक के car loan के रेट ऑफ इंटरेस्ट के बारे में और बात करेंगे यहाँ पे प्रोसेसिंग फीस कितनी लगती है। इसके अलावा कुछ अदर बैंकों में भी कंपैरिजन करके आपको बताएंगे। और अगर हम यहाँ से 10 लाख रुपए का car loan लेते हैं तो मेरी महीने की किस्त और टोटल इंटरेस्ट हमको कितना पे करना पड़ेगा। तो चलिए आज शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं इसके रेट ऑफ इंटरेस्ट। जैसे आप देख सकते हो एसबीआई की जो न्यू car loan स्कीम चलती है जिसमें रेट ऑफ इंटरेस्ट 8.85 से स्टार्टिंग होती है, 9.80% तक रेट ऑफ इंटरेस्ट जाता है। वहीं लॉयल्टी car loan स्कीम, अब ये उन बोरोवर्स के लिए होता है जिनका यहाँ पे होम लोन ऑलरेडी चल रहा है, तो उन लोग को लॉयल्टी car loan स्कीम से मिलता है जिसमें थोड़ा सा रेट ऑफ इंटरेस्ट में कंसेशन मिलता है। यहाँ पे 8.85 से स्टार्टिंग है, यहाँ पे 8.80 से स्टार्टिंग हो जाती है। इसके अलावा इलेक्ट्रिक कार के लिए भी यहाँ पे देखिए स्कीम चलती है एसबीआई की ग्रीन car loan स्कीम, जिसमें 8.75% से स्टार्टिंग होगी, 9.45% तक रेट ऑफ इंटरेस्ट जाता है। इसके अलावा यहाँ पे प्री ओन्ड car loan मतलब second hand car loan है जिसमें 11.40 से स्टार्टिंग होगी, 14.90% तक रेट ऑफ इंटरेस्ट जाता है। तो ये देखिए एसबीआई की car loan की चार स्कीमें यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगी। बात करें यहाँ पे आपके, अगर आपको क्रेडिट स्कोर के हिसाब से क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट पर ऑफर करा जाएगा, तो अगर आप एसबीआई की न्यू car loan स्कीम से लेने जाते हो और 800 800 के ऊपर आपका क्रेडिट स्कोर है और 3 4 5 साल के लिए अगर आप car loan लेते हो तो 8.85 से स्टार्टिंग होगी। 5 साल के ऊपर मतलब मैक्सिमम 6 और 7 साल के लिए तो, तो 8.95 से स्टार्टिंग होगी। इसी के अलावा 775 799 है तो 9% से स्टार्टिंग है, 757 से 774 है तो 9.10, 700 से 720 है तो 9.60। और अगर आप फर्स्ट टाइम लोन ले आओ, कोई भी आपका क्रेडिट स्कोर नहीं है तो आपका -1 दिखाएगा, तो 9.10 से उनको भी जो है प्रोवाइड किया जाएगा। 9.10 से स्टार्टिंग होगी, 9.45% तक रेट ऑफ इंटरेस्ट जाता है। तो ये देखिए आप इसके टेन्योर और अपने सिविल स्कोर के हिसाब से इसका रेटेस्ट में रेट ऑफ इंटरेस्ट चेकआउट कर सकते हो। बात करें यहाँ पे प्रोसेसिंग फीस कितनी लगती है, तो एसबीआई बैंक की देखिए न्यू car loan स्कीम हो गया, एनआरआई car loan स्कीम, ये लॉयल्टी car loan स्कीम हो गया, तो इन तीनों में ही जो है प्रोसेसिंग फीस सेम लगती है। 5 लाख तक का लोन लेते हो तो 750 रुपए, 5 लाख से 10 लाख तक का लेते हो तो 1250 रुपए और 10 लाख के ऊपर का लेते हो तो 1500 रुपए की आपकी प्रोसेसिंग फीस लगती है। इसके अलावा अगर आप अगर आप कोई इलेक्ट्रिक कार ले रहे हो तो उसमें जो है 50% कंसेशन प्रोवाइड किया जाएगा प्रोसेसिंग फीस में। तो ये देखिए एसबीआई में रेट ऑफ इंटरेस्ट और प्रोसेसिंग फीस क्या चल रहा है वो आप देख सकते हो। कुछ अदर बैंकों में भी रेट ऑफ इंटरेस्ट देख लेते हैं क्या है, जैसे कि स्टेट बैंक 8.75 से स्टार्टिंग हो रही है। जैसे आप देख सकते हो इनका जो यहाँ पे ग्रीन car loan है इसमें 8.7, तो उसी का ये बता रहा है कि 8.75 से स्टार्टिंग है। इंडियन इंडियन ओवरसीज बैंक 8.85 से स्टार्टिंग है, केनरा बैंक 8.70 है, HDFC bank 9.40, ICICI bank 9.10, Karur Vysya bank 9.55, South Indian bank fixed rate of interest पर लेते हो तो 8.75, फ्लोटिंग पर लेते हो तो 9.41, आईडीबीआई बैंक 8.80 से स्टार्टिंग है, Yes bank, Karnataka bank 8.88% से स्टार्टिंग है, Federal bank 8.85, Punjab national bank floating पर लेते हो तो 8.75, फिक्स्ड पर लेते हो तो 9.75।
Union Bank 8.70, Axis Bank 9.30, Bank of Baroda fix पर लेते हो तो 8.90 से स्टार्टिंग होगी, फ्लोटिंग पर लेते हो तो 9.40 से स्टार्टिंग होगी। बैंक ऑफ इंडिया जिसमें 8.85 से स्टार्टिंग यहाँ पे हो जाती है। तो ये देखिए यहाँ पे कुछ अदर बैंक है, इसमें प्राइवेट सेक्टर के बैंक है, पब्लिक सेक्टर बैंक है, कुछ फाइनेंस कंपनी भी है जिसके रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है आप यहाँ से डिटेल से देख सकते हो। बात करेंगे यहाँ पे एसबीआई की कौन कौन सी car loan की स्कीमें चल रही है। तो यहाँ पे देखिए एसबीआई में न्यू car loan स्कीम जिसके बारे में अभी हम बात करने वाले हैं, second hand car loan जिसको यहाँ पे certified pre owned car loan बोला जाता है, तो इसका वीडियो हम ऑलरेडी बना चुके हैं, किसी को देखना है अगर तो हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दूंगा, वो आप देख सकते हो वहां से। इसके अलावा यहाँ पे लॉयल्टी car loan स्कीम जैसे कि बताया जो कि एग्जिस्टिंग होम लोन बोरोवर है उनके लिए स्कीम चलाई जाती है। इसके अलावा यहाँ पे आती है आपकी एसबीआई की ग्रीन car loan, जिसमें इलेक्ट्रिक कार अगर आपको कोई लेनी है तो आप इस स्कीम से लोन ले सकते हो। बात करें अगर हम SBI new car loan scheme के बारे में तो यहाँ पे आप देख सकते हो फीचर्स वगैरह, तो लो इंटरेस्ट रेट और ईएमआईज है। मैक्सिमम आप सात सालों के लिए यहाँ से लोन ले सकते हो। SBI bank on road price पर फाइनेंस करता है। अब ऑन रोड प्राइस पर कितना, तो 90% ऑन रोड प्राइस पर फाइनेंस करता है। मान लीजिए आपकी कोई 10 लाख की कार आप खरीद रहे हो तो बैंक उस पर जो है 9 लाख रुपए तक का आपको लोन प्रोवाइड करेगा और बाकी का 10% आपको अपनी डाउन पेमेंट करनी पड़ेगी। इसके अलावा यहाँ पे जो ऑन रोड प्राइस होगा उसमें आपका आरटीओ का जो रजिस्ट्रेशन होगा और इंश्योरेंस होगा वो इंक्लूड रहेगा। फिर यहाँ पे आप कोई भी new passenger car, MUV, XUV के लिए लोन ले सकते हो, कोई भी प्री पेमेंट चार्जेस नहीं लगते हैं। फॉर क्लोजर चार्जेस भी नहीं लगेंगे, लेकिन वो तब नहीं लगेंगे जब आप दो साल के बाद अपने लोन अकाउंट को बंद कराओगे। उससे पहले अगर आप करा देते हो दो साल के तो आपको जो है यहाँ पे जो है फॉर क्लोजर चार्जेस यहाँ पे देने पड़ेंगे। कोई भी एडवांस ईएमआई नहीं है, optional SBI life insurance cover आपको देखने को मिल जाएगा। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देख लेते हैं तो देखिए मिनिमम एज अप्लाई करने की 21 साल है, मैक्सिमम 70 ईयर के एज तक जो आप अपने लोन को चुका सकते हो। कोई भी देखिए यहाँ पे सैलरीड एम्प्लॉय हो गया, डिफेंस पर्सन हो गया, गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो गया, इस फर्स्ट कैटेगरी में आएगा जिसकी नेट एनुअल इनकम कम से कम 3 लाख रुपए की होनी चाहिए। नेक्स्ट आते हैं आपके सेल्फ एम्प्लॉयड प्रोफेशनल बिजनेसमैन जिनकी नेट प्रॉफिट और ग्रॉस टैक्सेबल इनकम कम से कम 3 लाख रुपए की होनी चाहिए। नेक्स्ट आते हैं आपके एग्रीकल्चर से जुड़े जो लोग हैं तो उनकी जो है नेट एनुअल इनकम कम से कम 4 लाख रुपए होनी चाहिए यहाँ से लोन लेने के लिए। बात करें डॉक्यूमेंटेशन की क्या क्या लगते हैं तो सैलरी के लिए bank account statement last six month का, दो पासपोर्ट साइज फोटो, एक आईडी प्रूफ, एक एड्रेस प्रूफ, इनकम प्रूफ के तौर पे लेटेस्ट सैलरी स्लिप, फॉर्म 16 और आईटी रिटर्न भी आप दे सकते हो लास्ट टू ईयर का फॉर्म 16 अगर आपके पास नहीं है तो। इसके अलावा जो नॉन सैलरीड बिजनेसमैन प्रोफेशनल है तो उनको भी bank account statement last six month का, दो पासपोर्ट साइज फोटो, एक आईडी, एक एड्रेस प्रूफ, इनकम प्रूफ के तौर पे आईटीआर लास्ट टू ईयर का, ऑडिटेड बैलेंस शीट हो गया, profit and loss account statement last two year का हो गया, shop and establishment act certificate हो गया, sales tax certificate, SI register certificate, copy of partnership. Next आते हैं आपके एग्रीकल्चर से जुड़े लोग, तो उनको जो है bank account statement last six month का, दो पासपोर्ट साइज फोटो, एक आईडी प्रूफ, एक एड्रेस प्रूफ। फिर यहाँ पे एग्रीकल्चर से जुड़ी आपको इन्फॉर्मेशन देनी पड़ेगी। इसके अलावा जो है अगर आप कोई डेयरी, पोल्ट्री, प्लांटेशन का जो है अगर आप काम करते हो तो यहाँ पे डॉक्यूमेंटेशन प्रूफ भी आपको यहाँ पे देना पड़ेगा। तो ये देखिए कुछ डॉक्यूमेंट यहाँ पर रिक्वायर होते हैं एसबीआई बैंक से car loan लेने के लिए। अब हम यहाँ पे देख लेते हैं कि अगर हमको एसबीआई बैंक से 10 लाख रुपए का car loan लेना है तो 10 लाख का हमने अमाउंट डाला है यहाँ पे। अब बात आती है rate of interest. Rate of interest आप देख सकते हो यहाँ पे अपने क्रेडिट स्कोर के हिसाब से, और अगर आपको पाँच साल के अंदर के लिए लेना तो रेट ऑफ इंटरेस्ट थोड़ा कम लगेगा, पाँच साल के ऊपर के लिए लेना तो रेट ऑफ इंटरेस्ट थोड़ा सा ज्यादा देना पड़ेगा। तो हम यहाँ पे देखने वाले हैं कि अगर मेरा क्रेडिट स्कोर सात सौ इक्कीस से सात सौ छप्पन के बीच में है तो अगर हम पाँच साल के लिए लेते हैं तो 9.35 से स्टार्टिंग है, तो हमने यही रेट ऑफ इंटरेस्ट ले लिया 9.35% वाला, और यहाँ पे रहा रेट ऑफ इंटरेस्ट डाल दिया 9.35% और पाँच साल के लिए लेना। अगर पाँच साल के ऊपर के लिए ले रहा हूँ, मान लीजिए सात साल के लिए ले रहा हूँ, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको 9.45 पर ऑफर करा जाएगा। तो आप देख सकते हो अगर आप 10 लाख का लोन पाँच सालों के लिए लेते हो बीस हज़ार नौ सौ उनतीस ई एम आई बनेगी, टोटल इंटरेस्ट आपको दो लाख पचपन हज़ार का पे करना पड़ेगा। अगर इसी को अगर आप मैक्सिमम सात साल के लिए लेते हो, रेट ऑफ इंटरेस्ट हम यहाँ पे 9.35 से 9.45 कर लेते हैं, सोलह हज़ार तीन सौ अठारह की ईएमआई बनेगी, टोटल इंटरेस्ट आपको तीन लाख सत्तर हज़ार रुपए का पे करना पड़ेगा। तो इस तरीके से आप डिटेल से इस ईएमआई कैलकुलेटर पे अपना monthly EMI total interest calculate करके देख सकते हो। इस ईएमआई कैलकुलेटर का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और अगर आपको किसी भी बैंक के लोन्स के ऑफर जानने हो, चाहे वो होम लोन हो, personal loan, car loan, two wheeler loan, education loan, saving account, credit card, तो इसके ऑफर वगैरह के link, rate of interest, features, benefit आप यहाँ से डिटेल से चेकआउट कर सकते हो। जैसे यहाँ पे हम SBI bank car loan की बात कर रहे हैं तो इसके लेटेस्ट के रेट ऑफ इंटरेस्ट के अलावा यहाँ पे फीचर्स, बेनिफिट, कौन कौन सी स्कीमें चल रही हैं और कोई ऑफर अगर बैंक लॉन्च करती है उसका भी लिंक आप इस वेबसाइट पर देख सकते हो। तो इस वेबसाइट का जो लिंक है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, एक बार जाके जरूर चेकआउट करेगा। तो अगर आपको हमारा इन्फॉर्मेटिव लगा होगा वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और हमें आप कमेंट करके बता सकते हो कि आगे आप किस बैंक के car loan के बारे में हमसे इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हो। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।